नमस्कार दोस्तों, मैं सोनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ ये वीडियो जो है पाकिस्तानी यूट्यूबर बना रहे हैं और कह रहे हैं कि india fifth generation के fighter jet के मामले में Pakistan से पीछे रह गया, क्योंकि Pakistan को इनवाइट कर लिया है turkey ने अपने जो kaan fighter jet है fifth जनरेशन का, उसके डेवलपमेंट में कि को डेवलपमेंट करेंगे और उसके साथ में हम की पार्टनर्स रहेंगे और इन द फ्यूचर हम आपको दे भी देंगे।
इंडियन एयरफोर्स के most advance Rafale fighter jet खरीदने के बावजूद इंडियन एयरफोर्स की कांपें टांग रही हैं। जी हाँ, क्योंकि turkey ने Pakistan को fifth generation multi role combat aircraft बनाने के प्रोजेक्ट में अपना पार्टनर बना लिया है। इस fighter jet को kaan का नाम दिया गया, जिसका मतलब बादशाहों का बादशाह है। अगर इसका कंपैरिजन दुनिया के most advance fighter jet F thirty five से करें तो एफ थर्टी फाइव की मैक्स स्पीड एक हजार नौ सौ पचास किलोमीटर पर आवर है, जबकि kaan की स्पीड दो हजार दो सौ बाईस किलोमीटर पर आवर है। एफ थर्टी फाइव की कॉम्बैट रेंज एक हजार दो सौ उनतालीस किलोमीटर है, जबकि kaan की कॉम्बैट रेंज एक हजार एक सौ किलोमीटर है। एफ थर्टी फाइव पचास हजार फीट की बुलंदी तक परवाज कर सकता है, जबकि kaan पचपन हजार फीट की ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। एफ थर्टी फाइव उनतीस हजार नौ सौ किलोग्राम वेट के साथ उड़ान भर सकता है, जबकि kaan सताईस हजार दो सौ पंद्रह किलोग्राम के वेट के साथ उड़ान भर सकता है। दिसंबर दो हज़ार तेईस में kaan fighter jet अपनी पहली उड़ान भरेगा और बहुत जल्द ये जेट्स Pakistan की एयरफोर्स का हिस्सा होंगे। अब इंडियन एयरफोर्स को इस जेट का मुकाबला करने के लिए कम अज कम एफ थर्टी फाइव परचेज करना होगा।
देखो, इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है। पहली बात तो Pakistan क्या इसको एम आई पे लेने वाला है और क्या फिर Pakistan अगले दो साल में रहेगा, उसके लिए भी ले रहा है। ये सोच के चल रहे हैं कि अगले दो साल तक एग्जिस्ट करेंगे, क्योंकि वहाँ पे इतने ज़्यादा विद्रोही गुट हैं कि उनके नाम तक याद नहीं रखे जाते। रोज़ एक नया गुट, हर एक मोहल्ले में नया गुट बनता है। उनके लोग इतने निकम्मे हैं कि फ्लाइट में जाके भी पैसे मांगते हैं।
आप लोगों ने दुनिया भर में बेगर्स देखे होंगे, कभी मंदिर के बाहर तो कभी मस्जिद के बाहर। लेकिन अगर बेगर्स के सींग होती तो Pakistan वाले बारह सिंगा होते, क्योंकि इस वीडियो में आप देखो कि एक व्यक्ति फ्लाइट के अंदर जाके भीख मांग रहा है और कह रहा है पैसे दे दो, हमें मदरसा बनवाना है। ये हाल है पाकिस्तानियों का और ये लेवल है सोचने का। पैसा मांग रहे हैं वो भी भीख का और बनवाएंगे उससे मदरसा।
ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰਿਓ, ਮੈਂ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਦਰਅਸਲ ਮੇਰੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਦਰਸਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਹਨੇ ਚੰਦਾ ਦੇਣਾ ਉੱਠ ਕੇ ਮਤ ਆਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪ ਆਵਾਂਗਾ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ 100 ਰੁਪਇਆ ਦੇਗਾ ਉਹਨੂੰ 71 ਗੁਣਾ ਮਿਲਣਗੇ। ਹੈ ਆਈ ਲਵ you ਜੀ। ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਬਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਪਾਵਾ ਅਖਤਰ ਲਵਾ। ਮੈਡਮ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ।
फिर भी चलो कोई बात नहीं है। अब उनको ये लग रहा है कि हम एफ थर्टी फाइव खरीदेंगे तो इस वजह से वो टक्कर दे देंगे अपने kaan से। लेकिन उनको ये बात याद रखना चाहिए कि india काम कर रहा है AMCA पे, एडवांस मीडियम कम्बोट एयरक्राफ्ट, तो वो india का इंडोजेनस है, india का स्वदेशी निर्माण किया हुआ है। kaan जैसा नहीं है कि हम विदेश से उसको इंपोर्ट कर लेंगे या विदेश की कंपनी में जाके कोलेबरेट करेंगे। फिलहाल अब मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि हमारा प्रोग्राम कहाँ पे है, Pakistan जो कह रहा है वो कहाँ पे है, और इससे india और Pakistan के fighter jet में क्या फ़र्क पड़ेगा। और पहली बात ये, इस वीडियो को शुरू करने से हम Pakistan को अपने एनिमी होने के लायक ही नहीं समझते हैं, ठीक है। वो हमारा टक्कर नहीं दे सकता है, तो हम उसके लिए नहीं रेडी हो रहे हैं, हो रहे हैं हम चाइना के लिए। अब रही बात कि हमारा प्रोग्राम कहाँ पे, ये बात सही है कि प्रेजेंट टाइम में india के पास में अगर fighter jet की बात की जाए तो कंपेटिवली जो सरफेस टू एयर मिसाइल के यूनिट्स हैं वो ज़्यादा हैं और fighter jet कम है, ये बात हम एक्सेप्ट करते हैं। दूसरी बात क्या है कि आज से लगभग पंद्रह साल पहले ही भारत ने 5th generation fighter jet के बारे में सोचना शुरू कर दिया था और उसके लिए रूस के साथ में मिलकर एक fighter jet का निर्माण करना भी चाहता था, लेकिन 2018 में वो डील टूट गई। क्यों टूट गई? क्योंकि फंडिंग और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर्स को लेकर बातचीत बन नहीं पाई, तो इस वजह से वो डील हो नहीं पाई। इसी बीच में क्या हुआ कि 2009 में अमेरिका का भी प्रपोजल सामने आया, यानी इंडियन एजेंसीज यानी DRDO हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के दिमाग में एक बात ये आई, क्यों ना हम एक स्वदेशी fighter jet बनाए 5th जनरेशन का, जिसका नाम रहेगा AMCA, यानी एडवांस मीडियम कम्बोट एयरक्राफ्ट। 2009 में ये बात सामने आई और उसके बाद में इसको सोचा गया कि किस हिसाब से बनाएंगे, इसमें क्या क्या होना चाहिए। उस टाइम पे अमेरिका में क्या फीचर होंगे इसके बारे में जब बात हुई थी तो ये हुआ था कि ऑल वेदर के लिए बनाएंगे, इसके अलावा swimming role fighter jet capable of aerial fight के लिए बनाएंगे, इसके अलावा ग्राउंड स्ट्राइक के लिए कैपेबल बनाएंगे और साथ ही साथ में दुश्मन का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको धोखा देने वाला भी बनाएंगे, यानी एनिमी रडार सस्पेंशन सिस्टम जो होता है उसको लगाएंगे। ओबियसली 5th जनरेशन का fighter jet स्टेल्थ होता ही है, यहाँ तो फोर्थ जनरेशन वाले स्टेल्थ हैं, तो कहने का मतलब है कि ये इस हिसाब से बनाया जाना था। साथ ही साथ में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए भी इसको बनाया जाना था, मतलब ये सारे फीचर इसमें होने थे। ये बात 2013 तक चलती रही, लेकिन उसी बीच क्या हुआ कि जो रसिया के साथ में हमारा कोलेबोरेशन होने वाला था वो 2018 तक चलता रहा, इसी वजह से इसमें लेट हो गया और 2018 में वो भी डील टूट गई और ये भी लेट हो गया। इस वजह से india का जो प्रोग्राम था वो लिटरली डिले हो गया। ये बात सही है, इस वजह से india प्रेजेंट टाइम में सफ़र कर रहा है शॉर्टेज जो है fighter jet की उससे। लेकिन ये बात क्लियर है कि india जब चाहेगा तब f35 खरीद लेगा। अमेरिका बार बार आ रहा है कि जी हमारा f35 खरीद लो और india के पास पैसा है। किसी दिन ये खबर आ जाएगी कि india ने 150 जो भी चाहिए उतने fighter jet खरीद लिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, Pakistan वाली सिचुएशन नहीं है। दूसरी बात, अब अमेरिका का प्रोग्राम कहाँ है और kaan का प्रोग्राम कहाँ है? देखो, क्योंकि पाकिस्तानी यही कह रहे हैं हमारा तो kaan आ जाएगा और हम kaan पे कौवा लेकर उड़ेंगे। अब ये देखते हैं कि AMCA और kaan में क्या डिफरेंसेस है और AMCA और kaan में क्या क्या कैपेबिलिटीज़ हैं। देखो, india का जो AMCA है उसके लिए बहुत सारे देश इंटरेस्टेड हैं कि वो कोलेबरेट कर लें, जिनमें सोफ्रैन है जो फ्रांस की कंपनी, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। इवन दो कि इमैनुअल मैक्रोन ने खुद से कहा था कि हम चाहते हैं कि हम india के लिए जो fighter jet बन रहा है उसके इंजन को बनाने में अपना सहयोग दें और हम पूरी तरह से 100% इसके लिए टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार हैं, यानी टीओटी जिसको बोलते हैं। रही बात Pakistan की, तो देखो Pakistan को शामिल करने की बात कही गई है turkey के जो उप रक्षा मंत्री हैं सोलाली समी तुफेकी, तो उन्होंने 2 अगस्त 2023 को Pakistan में कहा था कि हम बहुत जल्दी Pakistan को भी इस योजना में शामिल कर लेंगे, हम चाहते हैं कि की पार्टनर रहे Pakistan. अभी तक शामिल नहीं किया गया है, बट ये बात उन्होंने कही है। तो Pakistan और turkey का अच्छा रिलेशन है, अगर नहीं भी Pakistan शामिल होता है तो turkey Pakistan को बेच देगा। Pakistan पेमेंट कैसे करेगा या Pakistan की सरदर्दी है पैसा है नहीं है वो खुद देख लेंगे, बट ये है कि अगर Pakistan बनाने में शामिल नहीं होगा तो खरीद लेगा और turkey दे भी देगा। अगर Pakistan kaan के इस प्रोग्राम में शामिल होता है तो एक बात तो क्लियर हो जाएगी कि Pakistan कभी भी ये नहीं सीख पाएगा कि 5th जनरेशन का fighter jet Pakistan के अंदर कैसे बनाया जा सकता है। मैंने ये मान के चलो कि स्वदेशी निर्माण कैसे किया जाता है किसी fighter jet का, ये पाकिस्तानियों को कभी पता नहीं चलेगा, क्योंकि आप तो एक ऐसे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हो जो दूसरे देश में बनाया जा रहा है और दूसरा देश बना किसकी मदद से रहा है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। देखो AMCA की जो शुरुआत है वो एक साल पहले ही हुई थी kaan के प्रोग्राम से। 2009 में AMCA की शुरुआत हो गई थी, लेकिन ये इसीलिए डिले हो गया क्योंकि हम दूसरे टाइप का fighter jet बनाना चाहते थे 5th जनरेशन का रसिया के साथ में मिलकर, लेकिन अब इस पर दूसरे तरीके से काम शुरू हो गया है क्योंकि अब हम फाइनली इसी के ऊपर काम कर रहे हैं, किसी और के भरोसे नहीं है। हालांकि turkey के जो एरोस्पेस हैं उन्होंने ये लक्ष्य रखा था कि 2023 तक जो है विमान को तैयार कर लेंगे, लेकिन इस स्तर का उन्होंने इंजन बनाया कि उससे सिर्फ टैक्सी चल सकती है और कुछ नहीं होगा, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में वो इस लेवल का इंजन बना ही नहीं पाए हैं। अब पाकिस्तानियों को इस बात से बहुत बुरा लगेगा, बट बात यही है कि अभी वो इतना कैपेबल है नहीं जितना उन्होंने कहा है कि हमें इस लेवल का चाहिए, उस लेवल का इंजन वो बना नहीं पाए हैं। तो इसके अलावा क्या हुआ था कि turkey ने अभी कहा था कि 27 दिसंबर को हम पहली बार उड़ान भी भर लेंगे इसी साल 2023 में, और जो CDR होता है वो 2024 में की जाएगी और पहले ब्लॉक के जीरो का उत्पादन 2025 में पूरा किया जाएगा और पहली उड़ान 2026 में होगी। जबकि india का जो AMCA है उसका प्रोटोटाइप 2026 में आएगा और फाइनल उड़ान जो है 2028 के पहले नहीं आ पाएगा, ये बात क्लियर है। लेकिन जो प्रेजेंट टाइम में इन्होंने इंजन बनाया है वो उतना कैपेबल है नहीं। हालांकि अभी इनके जितने दावे हैं वो इन द फ्यूचर देख लिए जाएंगे कि किस तरह से काम आते हैं। देखो Pakistan और turkey दोनों चाह रहे हैं कि जो 4th जनरेशन का उनका लॉकहीड मार्टिन कंपनी का बना हुआ F-16 विमान है उसकी जगह पे कोई 5th जनरेशन का fighter jet मिल जाए, इसलिए ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो ये kaan fighter jet है ये बहुत जल्दी से डेवलप हो जाए। देखो इसकी स्पीड जो है वो मैक 1.8 की है, जो लगभग में 55,000 फीट की ऊंचाई पर सीलिंग कर सकती है, यानी सर्विस सीलिंग जो होगी वो 55,000 फीट की ऊंचाई पे होगी और स्पीड इसकी 1.8 मैक की होगी, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्पीड मानी जाती है। वहीं अगर AMCA की देखा जाए, AMCA को जो डिज़ाइन किया गया है उसकी स्पीड होगी अराउंड 2.15 मैक और कम्बोट रेंज होगा 1620 किलोमीटर और एयरक्राफ्ट को डिज़ाइन किया गया है टैकल करने के लिए both air to air and air to ground operation and it will be fitted with the BrahMos next generation के जो उसके वेपन्स आएंगे, साथ ही साथ में air to ground missile, Astra air to air missile, anti tank missile, Rudram anti radiation missile, laser guided bombs and इसके अलावा प्रिसीजन म्यूनिशंस जो होते हैं उनको यूज कर लेगा ये। इस इंजन की जो टेक्नोलॉजी है ये india में ही बनेगा और india का ये ड्रीम रहा है कि हम india में एक देसी स्टाइल से, यानी हम अपनी टेक्नोलॉजी यूज करके कोई fighter jet बनाएं। ये fighter jet प्रेजेंट टाइम में जब बनेगा तब 70% इसमें जो इक्विपमेंट लगे होंगे वो इंडियन मेड होंगे और 30% जो है वो दूसरे दूसरे देशों से सहयोग लेकर बनाया जाएगा। एक बार जब ये बन जाएगा उसके बाद जब इसका 2 पॉइंट वो वर्जन आएगा उसमें 90% जो इक्विपमेंट होंगे वो india में बने हुए लगे होंगे। वही बात अगर Pakistan की की जाए तो जो kaan बन रहा है उसमें Pakistan की तरफ से कोई टेक्नोलॉजी नहीं दी जाएगी। अब ये किस तरह से कोलिबरेट करने वाले हैं ये खुद जाने, बट ये बात क्लियर है कि उसमें सारी टेक्नोलॉजी turkey और यूरोप की होने वाली है, क्योंकि जो यूरोपीय fighter jet है ना टाइफून, उसी के इंजन पे बनाया जा रहा है जिसका नाम है ई जे टू हंड्रेड इंजन। उसी से पावर किया गया था यूरोफाइटर टाइफून और उसी से पावर किया जाएगा kaan. तो इस वजह से ये बात क्लियर है कि उनका इंजन जो है वो इम्पोर्टेंट है। हम इंपोर्ट कराना चाहते नहीं है ना, हमारे साथ तो पूरी दुनिया की कंपनियां चाहती हैं कि कोलेबरेट कर ले। तो इस वजह से india ऐसा चाहता नहीं। india कहता है नहीं, हम अपने देश में इंजन बनाएंगे fighter jet का, और वो भी 5th जनरेशन का। तो india की जो जिद है उसी की वजह से 2-3 साल डिले चल रहा है मामला, लेकिन अभी इनका भी बनके तैयार नहीं हो गया है। और रही बात की अगर हमें 5th जनरेशन का fighter jet चाहिए ही होगा, कोई बड़ी डील india के लिए नहीं है। 150-200 जितना चाहेगा india या 35 खरीद लेगा। देखो मेनली india और Pakistan के प्रोग्राम में डिफरेंस इसी चीज़ का है कि एक तो AMCA जो है वो kaan से बहुत ज़्यादा एडवांस है, kaan की जो मैक्सिमम स्पीड है वो 1.8 मैक है, जबकि AMCA का जो स्पीड है वो 2.15 मैक है। इसके अलावा इसमें बहुत प्रकार के वेपन सेट किए जा सकते हैं। साथ ही साथ में india चाहता है कि इसको हम india में बनाएंगे, हम किसी से इसकी टेक्नोलॉजी लेंगे नहीं, जबकि kaan का ऑलरेडी जो टाइफून है एरो fighter jet उसकी टेक्नोलॉजी पे बनाया जा रहा है, उसका इंजन लगाया जा रहा है। तो ये वो बेसिकली हम ऐसा नहीं कह सकते हैं india किसी मामले में इनसे पीछे है। ये जो सारे लोग मिलकर कर रहे हैं अजरबैजान, Pakistan और turkey, क्योंकि अजरबैजान भी उस प्रोग्राम में शामिल है, ऐसा नहीं है कि वो नहीं है। Pakistan अपने आप को प्रिविलेज समझ रहा है, पता नहीं क्यों, बट अजरबैजान ऑलरेडी शामिल हो चुका है। तो कहने का मतलब है कि india के पास पैसा है, turkey के पास तो इतना ज़्यादा रकम भी नहीं है। पर कैपिटल इनकम ज़्यादा होने से कुछ नहीं होता है, इकोनॉमी के मामले में turkey आसपास भी नहीं भटकता है india के।